नमस्कार दोस्तों, बंगाल चुनाव में बुरी तरह से हारने के बाद भारतीय जनता पार्टी की एक और चुनाव में भयंकर हार हुई है, या यूँ कहे कि सूपड़ा ही साफ हो गया है। जहां जिस तरह से बंगाल विधानसभा चुनाव में ममता बनर्जी ने चुनाव हराकर भाजपा को सत्ता से दूर रखा, अब एक बार फिर केएमसी चुनाव में भी ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने भाजपा को बाहर का रास्ता दिखा दिया है। जी आपको बता दें, बंगाल में 144 सीटों पर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव हुए थे, जिसके आज नतीजे सामने आ गए हैं। अब तक के नतीजों के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी को महज एक सीट पर ही जीत मिल पाई है। जहां अमर उजाला की इस रिपोर्ट को आप देख सकते हैं, Kolkata_Municipal_Corporation के चुनाव में ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस प्रचंड जीत की ओर है, वहीं भाजपा का सूपड़ा साफ हो गया है। बता दें, इस चुनाव में ममता बनर्जी के खुद के परिवार के यानी खुद ममता बनर्जी के भाई की पत्नी भी चुनाव जीत गई है। जहां ममता बनर्जी के भाई कार्तिक बनर्जी की पत्नी काजरी बनर्जी लगभग पैंसठ सौ वोटों से चुनाव जीती हैं। अब ममता बनर्जी के परिवार में ममता बनर्जी और उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी के बाद अब, अब उनके भाई की पत्नी चुनाव जीतने वाली तीसरी सदस्य हैं। हालांकि विधानसभा चुनाव से भी ज्यादा बड़ा झटका इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को लगा है। आप इस रिपोर्ट को भी देख सकते हैं। आज तक ने भी इसको प्रमुखता से कवर करते हुए लिखा है कि केएमसी चुनाव में कांग्रेस लेफ्ट का पत्ता साफ, भारतीय जनता पार्टी भी खाली हाथ रही। निगम चुनाव में TMC की बल्ले बल्ले हुई है। हालांकि इस जीत पर ममता बनर्जी का भी रिएक्शन सामने आया है। ममता बनर्जी ने इस जीत पर बोला कि जनता को सलाम करती हूं। ममता बनर्जी ने ट्वीट करते हुए धन्यवाद देते हुए लिखा कि केएमसी चुनाव में आपकी जीत हुई है, आपकी जीत के लिए सभी उम्मीदवारों को हार्दिक बधाई। अत्यंत परिश्रम और कृतज्ञता के साथ लोगों की सेवा करना याद रखें। मैं एक बार फिर हम पर विश्वास करने के लिए केएमसी के प्रत्येक निवासी को तहे दिल से धन्यवाद देती हूँ। इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह से हार गई है। बता दें, कुल 144 सीटों में से ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने 134 सीटों पर अकेले बढ़त बनाई है। अब तक के नतीजों के मुताबिक तृणमूल कांग्रेस 144 में से नवासी सीटों पर जीत चुकी है और जबकि 44 सीटों पर आगे चल रही है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को महज 144 में से अब तक एक सीटों पर ही जीत मिली है। वहीं कांग्रेस को अब तक 144 सीटों में से दो सीटों पर जीत मिली है। सीपीआईएम के खाते में एक सीट गई है। वहीं मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के खाते में भी अब तक एक सीट ही गई है। वहीं निर्दलियों को भी 144 सीटों में से तीन सीटों पर जीत मिली है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि 10 सीटें महज छोड़कर ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस सभी 144 सीटें जीतने के कगार पर पहुँच चुकी है। ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव को एकदम पूरे तरीके से दोहराया है। 2015 के मुकाबले जिस तरह से 2021 में विधानसभा में सीटें बढ़ी थी ममता बनर्जी की पार्टी की, उसी तरह से म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में भी 2015 के मुकाबले इस बार TMC की सीटें बढ़ गई हैं। बता दें 2015 के विधानसभा चुनाव में ममता बनर्जी की पार्टी को 211 सीटें मिली थी और 2021 में जैसा कि आपको पता होगा 213 सीटों पर जीत मिली, तो दो सीटों की बढ़ोतरी हुई। उसी तरह से Kolkata_Municipal_Corporation चुनाव में भी 2015 में ममता बनर्जी को 144 में से 114 सीटों पर जीत मिली थी, जबकि भाजपा को 7 सीटों पर जीत मिली थी। लेफ्ट 15 सीटों पर जीतने में कामयाब हुई थी। कांग्रेस को 5 सीटों पर जीत मिली थी और अदर के खाते में 3 सीटें गई थी। लेकिन इस बार यानी 2021 में 144 में से 134 सीटें जीतने के कगार पर TMC पहुंच चुकी है, जबकि भारतीय जनता पार्टी 7 से घटकर 3 सीटों पर सिमटती हुई दिखाई दे रही है। वहीं लेफ्ट को भी इस बार 13 सीटों का नुकसान हुआ है। लेफ्ट 2 सीटों पर सिमटती हुई दिखाई दे रही है। कांग्रेस को भी 3 सीट का नुकसान हुआ है। इस बार कांग्रेस 5 से 3 सीटों पर सिमटती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि अन्य के खाते में 3 के 3 ही सीटें जाती हुई दिखाई दे रही हैं। हालांकि भारतीय जनता पार्टी इस बार यानी अब तक के आए नतीजों के मुताबिक अब तक एक सीट ही जीतने में कामयाब हो पाई है, लेकिन अभी 3 सीटों पर और आगे चल रही है। यानी कि कुल अंतिम तक जो परिणाम सामने आएंगे, यानी फाइनल जो नतीजे सामने आएंगे, वो इस हिसाब से हो सकते हैं भारतीय जनता पार्टी 3 से 4 सीटें जीत सकती है और ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस 134 से 135 सीटों पर जीत सकती है। बाकी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, कांग्रेस, निर्दलीय और सीपीआईएम इनके इसी पर सिमटने के आसार हैं। कुल मिला के भारतीय जनता पार्टी कारपोरेशन से बाहर हो चुकी है। अब तृणमूल कांग्रेस का कारपोरेशन में पूरी तरह से कब्जा हो गया है। अब बताया जा रहा है कि दो दिन बाद कोलकाता के महाराष्ट्र निवास में TMC नवनिर्वाचित KMC चुनाव जीत कर आए सभी सदस्यों की बैठक में कोलकाता के मेयर का चुनाव किया जाएगा। अब तृणमूल कांग्रेस विधानसभा चुनाव के बाद इस चुनाव को एक बड़े चुनाव के रूप में देख रही थी, जो कि अब जब नतीजे सामने आए तो इस चुनाव में भाजपा का सूपड़ा साफ हो गया और ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने लगभग चौरानवे परसेंट सीटों पर अपना कब्जा जमा लिया, यानी कि 144 में से 134 से 135 सीटों पर तृणमूल कांग्रेस फाइनल जीतती हुई दिखाई दे रही है। तो पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी का कोलकाता नगर निगम में सूपड़ा साफ हो गया और TMC ने पूरी तरह से अपना कब्जा जमा लिया। बहरहाल गुजरात ग्राम पंचायत चुनाव और राजस्थान पंचायत चुनाव के भी नतीजे सामने आ रहे हैं। यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच जोरदार चुनावी टक्कर दिखाई दे रही है। बता दें, गुजरात में आठ हज़ार छह सौ छियासी ग्राम पंचायतों और अड़तालीस हजार पाँच सौ तिहत्तर वार्डों में ग्राम पंचायत के चुनाव हुए थे। बता दें, चुनाव आयोग के मुताबिक सरपंच चुनाव में सतहत्तर दशमलव जीरो तीन प्रतिशत मतदान हुआ था, जबकि वार्ड सदस्यों का बहत्तर दशमलव नौ दो फीसदी मतदान हुआ था। कुल मिलाकर एक दशमलव आठ एक करोड़ से अधिक लोग अपने वोटों का प्रयोग कर पाए थे। हालांकि अभी काउंटिंग लगातार चल रही है, जहां पर भारतीय जनता पार्टी को लगातार कांग्रेस टक्कर देती हुई दिखाई दे रही है। अब तक के नतीजों के मुताबिक बड़ी संख्या में यहां पर महिला सरपंच चुनी जा रही हैं। तो वहीं राजस्थान की बात करें तो राजस्थान पंचायत चुनाव के भी नतीजे सामने आ रहे हैं। यहाँ भी सुबह से काउंटिंग लगातार चल रही है। बता दें, कोटा, करौली, बारां और श्री गंगानगर जिलों में पंचायत चुनाव के नतीजे सामने आ रहे हैं। यहाँ पर कांग्रेस लगातार बढ़त बनाई हुई है। भारतीय जनता पार्टी भी पीछे पीछे लगी हुई है, लेकिन कांग्रेस लगातार आगे चल रही है। यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच जोरदार टक्कर दिखाई दे रही है। हालांकि अब तक फाइनल नतीजे सामने नहीं आए हैं। जैसे ही फाइनल नतीजे सामने आएंगे, वैसे ही दोनों पंचायत चुनाव यानी गुजरात पंचायत चुनाव और राजस्थान पंचायत चुनाव के नतीजे हम आपके सामने रखेंगे।